Dear students, today in this video we will discuss about the article used before nationality in English language. बच्चों, जब हम कोई सेंटेंस इंग्लिश लैंग्वेज में लिखते हैं और उस सेंटेंस में नेशनलिटी को कॉमन नाउन बना के यूज करते हैं तो वहाँ हमें कौन से आर्टिकल का यूज करना है और कैसे करना है, ये आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे। आपको यहाँ सेंटेंस दिए गए हैं, आप फर्स्ट सेंटेंस को देखिए। फर्स्ट सेंटेंस में लिखा हुआ है the Japanese are highly regarded for their politeness. First sentence देखिए, इस सेंटेंस में जैपनीज वर्ड लिखा हुआ है। जैपनीज वर्ड जापान के लोगों के बारे में बता रहा है, जापान के लोगों की नेशनलिटी को शो कर रहा है। तो यहाँ जाप-, जैपनीज जो वर्ड है उससे पहले कौन से आर्टिकल का यूज होगा? तो देखिए यहाँ जैपनीज वर्ड से पहले the article लगाया गया है, the article का यूज किया गया है। यहाँ जैपनीज वर्ड जापान के लोगों की नेशनलिटी को शो कर रहा है, इसलिए आप याद रखें कि अगर नेशनलिटी को बताने के लिए सिंगुलर फॉर्म में वर्ड यूज किया गया हो तो उससे पहले the article का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ जैपनीज सिंगुलर वर्ड है और सिंगुलर वर्ड किसी की नेशनलिटी को शो कर रहा हो तो हम उससे पहले the article ज़रूर लगाएंगे। इसी तरह आप यहाँ सेकंड सेंटेंस को देखिए। सेकंड सेंटेंस जो हमारा है, the English are known as a seafaring people, मतलब इस सेंटेंस में अंग्रेज़ लोगों के बारे में बताया गया है। ये जो इंग्लिश वर्ड लिखा हुआ है, ये इंग्लिश वर्ड यहाँ लैंग्वेज के लिए नहीं लिखा गया है, बल्कि ये अंग्रेज़ लोगों के लिए यूज़ किया गया है। यहाँ इंग्लिश वर्ड जो अंग्रेज़ लोग हैं उनको शो कर रहा है, लेकिन इंग्लिश जो है वो एक सिंगुलर वर्ड है और जब सिंगुलर वर्ड की फॉर्म में नेशनलिटी लिखी जाती है तो उससे पहले the article का प्रयोग किया जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इंग्लिश जो वर्ड है उससे पहले द लगाया गया है। The English are known as seafaring people. चलिए अब हम अगले सेंटेंसेस की तरफ ध्यान देते हैं। आप अगले सेंटेंसेस को देखिए। यहाँ पर नेक्स्ट जो सेंटेंस दिए गए हैं उनमें देखिए प्लूरल वर्ड का इस्तेमाल किया गया है।
जैसे कि Italians do it better. Italians, देखिए इटालियंस जो है एक प्लूरल वर्ड है, तो जब कोई प्लूरल वर्ड नेशनलिटी को शो कर रहा हो तो उस समय हम the article का यूज नहीं करेंगे। इसी तरह next sentence, German dislike inefficiency, मतलब जर्मन जो लोग हैं वो इनएफिशिएंसी को डिसलाइक करते हैं। तो जर्मन्स के बारे में बताया गया है, लेकिन यहाँ जर्मन नहीं जर्मन्स लिखा गया है, प्लूरल वर्ड इस्तेमाल किया गया है। और प्लूरल वर्ड नेशनलिटी के लिए अगर यूज किया गया हो तो उससे पहले द नहीं लगाएँगे। तो देखिए तीनों जो सेंटेंसेस हैं जिनके अंदर प्लूरल वर्ड है, इटालियन, जर्मन्स और कैनेडियंस, इनमें हमने द नहीं लगाया है। लेकिन कभी-कभी कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जिनमें नेशनलिटी वाले वर्ड के साथ पीपल वर्ड भी लिखा जाता है। जब नेशनलिटी वाले वर्ड के साथ पीपल वर्ड आ जाए तो जनरली उससे पहले the article use नहीं किया जाता है। लेकिन अगर हम ज़्यादा फॉर्मल तरीके से सेंटेंस लिखना चाहते हैं तो फिर ऐसे केस में the article का इस्तेमाल किया जा सकता है। चलिए इसका एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। ये देखिए नीचे की तरफ आपको कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं। फर्स्ट सेंटेंस देखिए, Brazilian people are very hospitable. देखिए यहाँ ब्राज़ीलियन, ये जो ब्राज़ीलियन है ये नेशनलिटी को शो कर रहा है, लेकिन ब्राज़ीलियन वर्ड के आगे पीपल वर्ड भी आया हुआ है। देखिए जब ब्राज किसी की नेशनलिटी के साथ पीपल वर्ड लगा दिया जाए तो वैसे तो जनरल तौर पर the article use नहीं किया जाता है, लेकिन अगर हम उसको फॉर्मल तरीके में यूज कर रहे हैं तो फिर हम द का यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए फॉर्मल तरीके से जो सेंटेंस लिखा गया है उसमें the article हमने लगाया है, the Brazilian people are very hospitable. इसी तरह एक और सेंटेंस मैं आपको दिखा रहा हूँ। सेकंड एग्जाम्पल है, देखिए Swiss people enjoy a high standard of living. मतलब जो स्विट्ज़रलैंड के लोग हैं तो यहाँ उनकी नेशनलिटी को स्विस वर्ड से दिखाया गया है, तो स्विस के आगे पीपल वर्ड लिखा गया है। तो मैंने अभी प्रीवियस सेंटेंस में भी आपको यही बताया था कि किसी की नेशनलिटी के आगे पीपल वर्ड आ चुका हो तो हम द का यूज जनरल तरीके से नहीं करेंगे। तो यहाँ भी हमने स्विस पीपल से पहले the article नहीं लगाया। लेकिन इसी सेंटेंस को अगर हम फॉर्मल तरीके से लिखना चाहते हैं, तो देखिए नीचे फॉर्मली लिखा गया है ये सेंटेंस, तो फिर यहाँ हमने स्विस पीपल से पहले द आर्टिकल लगा दिया गया है। The Swiss people enjoy a high standard of living. तो बच्चों, आज आपने nationality से पहले आर्टिकल कैसे यूज किया जाता है इसके कुछ रूल्स आपने सीखे। Thank you. अगले वीडियो में और दूसरे रूल्स के बारे में आपको बताएंगे।